हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। अगर आपने पहली बार विजिट किया जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट कर लेना। उसी के साथ साथ FREE Stock Market Classes इस चैनल को भी चाहो तो सब्सक्राइब कर सकते हो, यहाँ पे भी बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट करके यहाँ पे रख लेना। इस चैनल का लिंक आपको ऊपर आई बटन पे या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उसी के साथ साथ कल के दिन की बात करें तो सुबह साढ़े दस बजे इस चैनल के ऊपर एक इंपॉर्टेंट लेक्चर अपलोड होने वाला है, उसको बिल्कुल भी स्किप मत कर लेना, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो ज़रूर यहाँ पे रिमाइंडर सेट करके आप लोग रख सकते हो। तो चले दोस्तों फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट हम लोग कर लेते हैं। सो दोस्तों अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड दोस्तों यहाँ पे हम लोग बात करने वाले हैं एक ज़बरदस्त ब्रेकिंग न्यूज़ के बारे में। यस, अभी आप सभी लोगों को पता है यहाँ पे एफ आई एस की अगर हम लोग बात करें, एफ पी एस की बात करें, मतलब बेसिकली फॉरेन इन्वेस्टर्स की बात करें, राइट। फॉरेन इन्वेस्टर लगातार हम लोग को क्या होते हुए देखने को मिल रहे हैं सर, हम सभी लोगों को पता है एग्जिट ही हो रहे हैं, वो लगातार माल बेच ही रहे हैं, नेट सेलर के रूप में आगे कंटिन्यू यहाँ पे करते ही जा रहे हैं। सो दोस्तों यहाँ पे अगर हम लोग बात करें, लगातार उनके बिकवाली के कारण हम लोग को मार्केट में प्रेशर देखने को मिल रहा है। पर दोस्तों उसी टाइम पे इन्हीं फॉरेन इन्वेस्टर ने एक मतलब बहुत सारे शेयर्स में तो उन्होंने इन्वेस्ट किया, बट एक ऐसा स्टॉक जो कि फॉरेन इन्वेस्टर के मतलब रडार पे कब से था, कब से था मतलब लगातार उसमें हैमरिंग चलती थी, लगातार फॉरेन इन्वेस्टर उसमें exit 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 ही कर रहे थे। एंड दोस्तों अगर हम लोग यहाँ पे बात करें मार्च का जो अभी का डेटा रिलीज हुआ, जो मार्च क्वार्टर हम लोग बोलते हैं ना, क्वार्टर फोर का डेटा रिलीज हुआ, तो पता चला कि दोस्तों फॉरेन इन्वेस्टर का वहाँ पे हम लोग को कमबैक देखने को मिल रहा है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे वापस फॉरेन इन्वेस्टर उसमें निवेश करते हुए देखने को मिल रहे हैं और कोई छोटा मोटा अमाउंट उन्होंने इन्वेस्ट नहीं किया, लगभग 6000 करोड़ का इन्वेस्टमेंट है। बताया जा रहा है लगभग 24 करोड़ से भी ज़्यादा के शेयर्स उन्होंने यहाँ पे खरीदे हैं। एंड दोस्तों वो कोई ऐसा वैसा स्टॉक नहीं, बहुत ही लोगों का फेवरेट स्टॉक है जिसका नाम है ITC लिमिटेड। यस दोस्तों, बहुत सारे लोग यहाँ पे शौक में थे कि ITC यहाँ पे ऊपर क्यों जा रहा है, ऊपर क्यों जा रहा है, ऊपर क्यों जा रहा है जब मार्केट नीचे जा रहा है। सो दोस्तों मार्केट में फिलहाल तो नीचे जाने का रीज़न आपको पता है, एफ आई एस लगातार सेलिंग कर रहे हैं, तो प्रेशर तो है यहाँ पे, राइट। और भी अलग अलग फैक्टर्स रहते हैं, बट कुछ इंपॉर्टेंट रीज़न में ये रीज़न आता है। एंड अगर ITC में जो तेज़ी की दोस्तों अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो उसके पीछे का असली कारण अभी यहाँ पे पता चल चुका है। एंड वो कारण है दोस्तों फॉरेन इन्वेस्टर की लगातार बाइंग। यस दोस्तों, बहुत सारे हम लोग को ब्लॉक डील, बल्क डील यहाँ पे बीच में देखने को मिले थे एंड वो अभी रिवील हो चुका है, मार्च का डेटा अपडेट हो चुका है कि फॉरेन इन्वेस्टर्स ITC में हम लोगों को वापस आते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। सो जैसे मैंने आप लोगों को बोला कि फॉरेन इन्वेस्टर तो आते जाते रहते, इसमें इतनी बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ क्या है, तो दोस्तों इसके लिए आप लोगों को थोड़ा सा पीछे जाना पड़ेगा, ITC के शेयर होल्डिंग पैटर्न को थोड़ा सा समझना पड़ेगा।
सो, दोस्तों अभी हम लोग आ चुके हैं, जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया ITC का ही ये शेयर होल्डिंग पैटर्न है जहाँ पे आप लोगों को प्रमोटर देखेंगे नहीं। जो लोग पूछते हैं सर प्रमोटर जीरो है मतलब कंपनी में तो गड़बड़ होगी, दोस्तों ऐसा नहीं, वो प्रोफेशनली मैनेज कंपनी रहती है, उसमें बहुत ही सारे प्रोसेसेस फिट किए जाते हैं, राइट। सो ऐसी कोई बात नहीं यहाँ पे कि प्रमोटर जीरो है मतलब कंपनी में गड़बड़ होगा। ऐसे तो कितने सारे स्टॉक्स एल एन टी से लेकर आई सी आई सी आई बैंक से लेकर आपको बहुत सारे शेयर्स मिल जाएंगे जहाँ पे प्रमोटर जीरो है। सो उसमें बिल्कुल भी डरने की जरूरत नहीं होती। वापस कहना चाहूँगा वो प्रोफेशनली मैनेज है। एंड अगर प्रमोटर जीरो होते तो डेफिनेटली, एंड अगर वो कंपनी में फ्रॉड, जैसे कि बहुत सारे लोग डायरेक्टली बोल देते कुछ तो गड़बड़ होगा, फ्रॉड होगा, तो F I S D S इतने बड़े पैमाने के ऊपर होते ही नहीं। मतलब एक कॉमन सेंस हम लोगों को पता है यहाँ पे होना चाहिए। फाइन। सो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं ITC एक प्रोफे-, वेल प्रोफेशनली मैनेज कंपनी है। यहाँ पे हम लोगों को कोई भी बड़ा प्रमोटर फिलहाल तो ऐसा देखने को नहीं मिल रहा है। फिर भी अगर आपको चाहिए तो मैं बताना चाहूँगा कि किसके पास सबसे ज़्यादा स्टेक है, जो कि टोबैको वाले ही है, ठीक है। सो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे जून 19 से, यस मतलब कोविड आने से भी पहले, अभी ये इतना ही डेटा अवेलेबल है, उसके पहले का भी अवेलेबल रहता तो आप लोगों को वो भी मिल जाता। तो एफ I S देखिए 16.75 थे, देन सितंबर 19 में 15.64, देन दिसंबर 19 15.18, देन मार्च यहाँ पे कोविड की एंट्री हुई थी 14.65, देन आप देख सकते हैं 14.60। तो अभी ऐसा बोलते रहूँगा तो बहुत टाइम वेस्ट हो जाएगा, बट आप देख सकते हैं ये देखिए 12.96, धीमे धीमे करके एक बार बीच में उन्होंने माल खरीदा भी था, राइट। देन वापस आप देख सकते हो बहुत बड़ा माल उन्होंने बेचा भी था। सो वो जो चाहे वो कर सकते हैं, यहाँ पे प्लस माइनस हो सकता है। देन 11 हो गया, फिर 10 हो गया, फिर 9 हो गया। सो दोस्तों लगातार वो माल यहाँ पे बेच रहे थे। सो यहाँ पे मार्च के अगर हम लोग यहाँ पे बात करें दोस्तों तो आप देख सकते हैं यहाँ पे F I S nine point nine nine से कितना हो गया 11.99, मतलब 2% की बाइंग यहाँ पे किसने की है, फॉरेन इन्वेस्टर ने यहाँ पे ITC के शेयर में यहाँ पे की है। एंड जैसे मैंने आप लोगों को बताया कि फॉरेन इन्वेस्टर लगातार नेट सेलर है, इसीलिए मार्केट में हम लोग को प्रेशर देखने को मिल रहा है। एंड ITC ऐसा विपरीत क्यों यहाँ पे जा रहा था, उसका असली कारण रिवील हो चुका है दोस्तों कि जो पूरे बाजार को हैमर कर रहे हैं उन्होंने ही ITC में अच्छा खासा माल खरीदा है। इसीलिए आप लोगों ने देखा होगा कि ITC हम लोग को अच्छा खासा परफॉर्मेंस देते हुए ऊपर जाते हुए देखने को यहाँ पे मिला है। नो डाउट अभी आप लोगों का सेकंड सवाल आ जाएगा कि अभी फॉरेन इन्वेस्टर क्यों यहाँ पे बाय करें। एंड मैं आप लोगों को एक इंपॉर्टेंट पॉइंट भी बताना चाहूँगा, कौन सा, कि देखिए इसका अर्थ ये नहीं कि फॉरेन इन्वेस्टर यहाँ पे पूरी तरीके से कमबैक हुए हैं। पूरी तरीके से कमबैक हम लोग तभी बोल सकते हैं जब वो कंसिस्टेंटली बाइंग करे, मतलब आने वाला जो नेक्स्ट क्वार्टर रहेगा, अभी ये दिसंबर हो गया, मार्च हो गया, फिर उसके बाद हम लोग को अप्रैल मई जून, राइट, उसके बाद का जो क्वार्टर रहेगा, मतलब जून की हम लोग बात कर रहे हैं, क्यू वन की बात करें, वहाँ पे भी अगर फॉरेन इन्वेस्टर सस्टेन रहते, सस्टेन रहते मतलब मेंटेन करते इस चीज़ को, तो हम लोग कह सकते हैं कि वाकई में कमबैक है। क्योंकि मैंने अभी भी आप लोगों को एक डेटा दिखाया था, ये देखिए यहाँ पे आप देख सकते हैं दिसंबर में फॉरेन इन्वेस्टर ने कमबैक किया था, बट मार्च में वापस 21 की बात कर रहा हूँ, वापस से उन्होंने माल बेच दिया। तो इसीलिए पूरी चीज़ों के ऊपर ब्लाइंडली भरोसा नहीं रखना है, हम लोगों ने यहाँ पे देखना है कि क्या वो कंसिस्टेंसी के साथ यहाँ पे वापस आए हैं या नहीं, मतलब ये उन लोगों के लिए जो ITC में इन्वेस्ट करके बैठे हो या फिर इन्वेस्ट करने की सोच रहे हैं।
पर इतना हम लोग कह सकते हैं कि यहाँ पे क्यों ITC मार्केट के विपरीत जा रहा था, मार्केट नीचे एंड ITC ऊपर, तो ये कारण पता चल गया कि फॉरेन इन्वेस्टर ने यहाँ पे जम के बाइंग फिलहाल तो की है। अभी नेक्स्ट सवाल आप लोगों का ये भी आ जाएगा कि फॉरेन इन्वेस्टर को इतना मतलब लगातार बेच ही रहे थे, सो अभी यहाँ पे उन्होंने बाइंग क्यों है, क्यों की है, मतलब पाँच हज़ार, पाँच से छः हज़ार करोड़ की बाइंग, और जैसे मैंने कहा कि 24 करोड़ से ज़्यादा के शेयर्स खरीदे। सो अलग-अलग रीजंस दोस्तों चलते रहते हैं बाजार में, राइट। सो यहाँ पे बताया भी जा रहा है कि एमएससीआई इंडेक्स आप लोगों को रहता है, वैसे एमएससीआई ईएसजी नॉर्म से रिलेटेड भी एक इंडेक्स हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल जाता है एंड वहाँ पे इनकी रेटिंग हम लोग को डबल ए यहाँ पे देखने को मिल रही है। वैसे तो देखा गया तो ये इसके पहले भी था, बट फिलहाल हम लोग को ये वापस कंटिन्यूएशन यहाँ पे इसका देखने को मिल रहा है एंड सिगारेट का बिजनेस भी इनका अच्छा खासा चलते हुए देखने को मिल रहा है। सो डेफिनेटली इस रीजन के चलते शायद से, हम तो ये नहीं बोल सकते, वो तो फॉरेन इन्वेस्टर ही आपको बता सकते हैं कि उन्होंने क्यों बाइंग की है, बट शायद से इस न्यूज़ के चलते हम लोग जरूर कह सकते हैं फॉरेन इन्वेस्टर का हम लोग को इस कंपनी में कमबैक होते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। मैं वापस इस चीज़ को बार-बार हाईलाइट करना चाहूँगा आगे भी कि कमबैक हुआ है, बट वो कमबैक सस्टेन होना बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगा। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें दोस्तों कि अभी दिमाग में ये भी चीज़ आ जाती है कि ITC मतलब सिगारेट वाली कंपनी, मतलब मेन तो सिगारेट है, एग्रीकल्चर एफएमसीजी वो भी रहता है, बट मेन इसका नाम तो अभी भी आप देख सकते हो टी स्टैंड्स फॉर क्या है ITC में, टबैको ही है, सिगारेट ही है। सो सिगारेट वाले दूसरे भी कंपनीज थे, वहाँ पे भी हम लोग को सेम ही चीज़ देखने को मिलती थी। तो चलिए वो भी एक चेक कर लेते हैं, तो उसमें कौन सी कंपनी आती है। तो दोस्तों उसमें एक कंपनी आ जाती है वीएसटी इंडस्ट्रीज। अभी वीएसटी इंडस्ट्री कौन सी कंपनी है दोस्तों, वीएसटी इंडस्ट्री की भी अगर मैं बात करूँ तो आप देख सकते हैं VST industry engage in what, cigarette, cigarette, tobacco, tobacco products. तो इसमें भी अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो फॉरेन इन्वेस्टर आप देख सकते हो लगातार यहाँ पे माल बेच ही रहे थे। अगर मैं शेयर होल्डिंग पैटर्न अगर आपको दिखा दूँ, कब से है देखिए 19 से ही अवेलेबल है। तो ये देखिए जून 19 एफ I S 8.77, फिर 7 हो गया, फिर 6 हो गया, फिर 5 हो गया। यहाँ पे तो एफ I S ने मतलब जंप कर सेलिंग की है, 4%, 3%, 3 के बाद 2%, 2 के बाद 1%। आई होप आपका ध्यान इधर है, आप देख सकते हैं यहाँ पे 1.81 एंड राइट now यहाँ पे मार्च क्वार्टर की भी बात करें तो 1.81 से 1.75। सो डेफिनेटली हम लोग कह सकते हैं कि स्पेसिफिकली यहाँ पे हम लोगों को ITC में ही यहाँ पे फॉरेन इन्वेस्टर यहाँ पे एंटर करते हुए देखने को मिल रहे हैं in the terms of tobacco की अगर हम लोग यहाँ पे मार्केट की बात करें तो। सो डेफिनेटली MSCI ESG जो इंडेक्स की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, नॉर्म्स की अगर हम लोग बात करें तो उसके हिसाब से जो रेटिंग्स यहाँ पे हम लोग को अच्छी देखने को मिली है, इसी के चलते शायद से फॉरेन इन्वेस्टर ने ITC में यहाँ पे 2% तक का माल यहाँ पे उठाया है। सो ये बहुत ही अच्छी न्यूज़ है ITC एंड उनके शेयर होल्डर के लिए। देन दोस्तों अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो ITC आप सभी लोगों को पता है बहुत सारे अलग-अलग रीजंस के चलते नहीं चल रहा था, राइट। उसमें से ये भी एक रीजन था कि फॉरेन इन्वेस्टर लगातार यहाँ पे बिकवाली कर रहे थे, तो इस स्टॉक में तेजी सस्टेन नहीं हो पा रही थी। प्लस उसी के साथ साथ अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो यहाँ पे एक और मेन रीज़न था वो मैंने आप लोगों को यहाँ पे बताया। एंड वो रीज़न आज भी है, वो डर आज भी है। और वो डर किससे रिलेटेड है दोस्तों? वो है गवर्नमेंट से रिलेटेड। अभी आप बोलो कि गवर्नमेंट का क्या रोल है, तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा गवर्नमेंट का यहाँ पे ITC में बहुत भारी स्टेक है। यस, कितना है? लगभग सात परसेंट से ज़्यादा। सो वो मैं आपको दिखाना चाहूँगा। ये देखिए शेयर होल्डिंग पैटर्न में 7.92 परसेंट, मतलब लगभग लगभग आप पढ़ सकते हो दोस्तों कितने, 97 करोड़ 45 लैक्स 31,427 शेयर्स है, रुपीज़ नहीं। अगर आपको लगता है कि रुपीज़ है, नहीं नहीं, ये शेयर्स है। सो कितना बड़ा शेयर होल्डिंग है देखिए 7.92 परसेंट दोस्तों किसके पास है? सरकार। अभी सरकार मतलब यहाँ पे सरकार नहीं लिखा रहे, specified undertaking of the unit trust of India, आप लोगों ने सुना होगा सूती करके, यस ये वही है दोस्तों। एंड सूती मतलब ये सरकार के अंडर है, एंड सरकार चाहे मतलब आपको पता है फिलहाल की सरकार कैसे, उनको पैसे चाहिए, तो पैसे चाहिए उनको, तो डेफिनेटली वो यहाँ पे बहुत सारे स्टेक सेल कर रहे हैं। एल आई सी हो गया, ओ एन जी सी का भी न्यूज़ अभी हम लोगों ने देख लिया, हिंदुस्तान जिंक हम लोग देख रहे हैं, Canara bank and Indian overseas bank की अगर हम लोग बात करें, ऐसे बहुत सारे कंपनीज है, बीपीसीएल से लेकर चल रहा है शिपिंग कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया, मतलब सरकार यहाँ पे डाइवेस्टमेंट को बहुत ज़्यादा फोकस दे रही है। एंड सरकार के पास यहाँ पे इतना बड़ा स्टेक है तो कभी भी क्या कर सकती है, मतलब सरकार ये स्टेक बेच सकती है। इसीलिए बोला जाता है कि ITC के ऊपर एक क्या है, ये लटकती हुई तलवार है, ये कोई नहीं बता सकता। अगर सरकार चाहे वो कभी भी डिसीजन ले सकती है, क्या पता सरकार डिसीजन ले ले तीन सौ चार सौ पे, अगर ITC चाहता है फॉर एग्जाम्पल हम हमारा स्टेक बेचना चाहते हैं, क्या ऐसा सर, सरकार कर सकती है? यस, सरकार ने इसके पहले भी किया है। कौन से स्टॉक में किया है? एक्सिस बैंक में 2021 में आप लोगों ने देखा होगा एक्सिस बैंक जबरदस्त गिरा था। क्यों? क्योंकि सरकार ने लगभग दो परसेंट के आसपास स्टेक यहाँ पे बेचा था एंड उसके चलते शायद से सरकार को चार हज़ार करोड़ के आसपास ये अमाउंट यहाँ पे मिली थी। तो इसीलिए दोस्तों हम लोग जरूर कह सकते हैं ये हमेशा के लिए एक ऐसा मतलब हम लोग कह सकते हैं सरदर्द वाला पॉइंट है, जो कि ITC में अगर आप लोग इन्वेस्ट करने जा रहे हो या फिर इन्वेस्टेड हो तो आप लोगों को ये पॉइंट यहाँ पे पता होना चाहिए। मतलब सरकार कभी भी चाहे तो यहाँ पे बैंड बजा सकती है। तो सर शेयर्स बेच दिए तो इसमें बैंड क्या है? देखिए बहुत सारा सप्लाई हो जाएगा। जैसे मैंने बताया आप लोगों को कितने शेयर्स है दोस्तों, लगभग लगभग हंड्रेड करोड़ शेयर्स है, इतने ज़्यादा शेयर्स है दोस्तों, रुपीज़ नहीं है। तो अगर वो इतने ज़्यादा आ गए तो सप्लाई इतना ज़्यादा हो जाएगा कि डिमांड से ज़्यादा एंड सप्लाई बहुत ज़्यादा हो गया तो क्या हो जाता है, शेयर बढ़ता नहीं है, शेयर वहीं पे रहता है। तो इसलिए ये भी एक थ्रेट है जो कि हम लोग को देखने को मिल रहा है और ये अनअवॉइडेबल है, हम लोग इसके बारे में कुछ एडजस्टमेंट भी नहीं कर सकते। सो ऐसी बहुत सारी चीज़ें जिसके चलते ITC हम लोग को एक बहुत ही अच्छा खासा मटेरियल देखने को मिल जाता है, जहाँ पे हम लोग इस चीज़ को यहाँ पे स्टडी कर सकते हैं। सो फिलहाल की अगर हम लोग बात करें, जो हम लोग को खबर देखने को मिल रही थी कि ITC क्यों बाजार के विपरीत यहाँ पे भाग रहा है, आप देख सकते हो बार बार मैं इस चीज़ का जिक्र कर रहा हूँ, बाजार यहाँ से ऐसा गिरा था बट ITC भाग रहा है। तो अभी आप लोगों को रीज़न पता चल गया कि फॉरेन इन्वेस्टर का कमबैक हुआ है। बट जैसे मैंने आप लोगों को क्वेश्चन भी यहाँ पे दिया है, कौन सी चीज़ कि हम लोगों को चेक भी करना है क्या फॉरेन इन्वेस्टर सस्टेन रह पाते हैं या नहीं, या फिर फॉरेन इन्वेस्टर यहाँ पे वापस प्रॉफिट बुकिंग करके चले जाते हैं, क्योंकि इसके पहले भी ऐसा यहाँ पे हुआ है जो कि आप देख सकते हैं दिसंबर से लेके यहाँ तक। सो तेज़ी टिकना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। वैसे देखा गया तो ITC कोई ख़राब कंपनी नहीं, बिजनेस तो बहुत ही सॉलिड है, बड़ी एफएमसीजी कंपनी हम लोग को देखने को ये मिल जाती है। सो आशा करता हूँ आप लोगों को ये पूरा वीडियो पसंद आया होगा। तो चाहो तो आप इस वीडियो को लाइक एंड शेयर भी यहाँ पे कर सकते हो। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।